हेलो स्टुडेंट वल्कूं तो मैं यूट्यूब चैनल मैंतमेडिस में जुआ है आज हम लोग क्वांटिटिटिव एंड लॉजिकल थिंकिंग बारे में पढ़ेंगे जो कि स्कील इन्हांस्मेंट कोर्स है जो कि प्लॉस त्री का जो इभिन सेमिस्ट्यर है फोर्थ सेमिस् तो चलो आज से क्लास्वी करते हैं तो यह सो देखो यहां पर क्वांटिटिटिव एंड लॉजिकल थिंकिंग इसकील एन्हांस्मेंट कोर्स टू यह स्प्रेशल कोर्स है हर एक्स्ट्रिंट में यह कंपल्सरी है तो सबसे पहले क्वांटिटिटिवेंट डाट्टा इंट बड़े ही होगे जैसा कि पहले आता होल नंबर होता क्या है ओल पॉजिटिव नंबर इंक्लोडिंग जीरो होना चाहिए पर इंट जाब पूल जीरो वान टू थ्री यह सब हम लोग का होल नंबर है मतलब यह इंफिनिट तक है तो जीरो से देखो स्टार्ट हुआ है इसको हम लोग होल नंबर कहता है ओल पॉजिटिव नंबर इंक्लूडिंग जीरो देन प्राइम नंबर प्राइम नंबर तो आप लोग को पता ही होगा ए नंबर डैट इस डिवजूल उनली बाइट सिल 1 इस कॉलड ए प्राइम नंबर जैसागे 2 3 5 7 11 13 इस तरह हम लोग को प्राइम नंबर मिल जो नंबर खुद के साथ डिविजूल होता है और 1 के साथ Lowest prime number क्या होता है 2 Prime numbers are whole number The smallest prime number is 2 Next co-prime Or relatively prime Or mutually prime यह होता क्या है Two numbers A and B Not both necessarily prime A and B दोनों prime नहीं होना चाहिए मतलों necessarily नहीं है यहापे दो number A and B Are said to be co-prime Relatively prime Or mutually prime If the only positive integer that divides both of them is 1 मतलब कोई भी positive integer जो divide कर सकता है Both of them किसी को भी divide कर सकता है 1 में Then they are called co-prime जैसे कि for example देखो 59 and 22 are co-prime Because the only common divisor is 1 59 and 22 में common divisor क्या है बस 1 ही है और तो कोई भी division नहीं है न इसी को हम लोग co-prime कहता है क्लियर क्योंकि 22 को जब हम लो फिप्टी नहीं डिवाइड करें फिप्टी नहीं हो सकता है नहीं बस हुआ नहीं होगा इंटीजर इंटीजर मेंस all positive and negative number including 0 आल कर इंटीजर देखो minus 3, minus 2, minus 1, 0, 1, 2, 3 यह सब हम लोग का इंटीजर है यहां पर positive infinite दे जाएगा इधर minus infinity तक जा सकता है इसी को हम लोग integer कहते है whole number में देखो whole number में 0 से सुरू हो था पर यह positive था पर integer में negative भी हो सकता है positive भी हो सकता है next, rational number rational number means the same number which can be written in the form of p by q are called rational number example लिखो 115 by 4 0, 26 by 5 minus 22 by 9 3 by 5, 8 by 10 कुछ भी हम लोग अगर p by q form में लिख सकते है उसको हम लोग rational number कहते है next, e rational number e rational number means the same number which cannot be written in the form of p by q जैसे की π, root 2 cube root of 3 इस सब जो number इसको हम लोग p by q form में लिख सकते इसलिए इसको e rational number कहते है अब आप लोग बोलोगे 22 by 7 वो दो p by q form में है पर 22 by 7 जो है वो हम लोग इ rational number मतलब उसको प by q form में लिख सकते है क्योंकि वो terminator नहीं है इसलिए terminator होना चाहिए इसलिए इ rational number pi root 2 q root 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 3 यह सब लोग का इ rational number है next next देखो real number real number contains the state of whole number integer and irrational number मतलब यहां पर हर एक number है rational number भी है a rational number भी है integer भी है whole number भी है अब कुछ basic formula आप लोग school में पढ़े होगे यह सब formula आप लोग को यहां पर जरुत पड़ेगा जो भी हम लोग question को solve करेंगे वहां पर देखो यह सब formula यूज होगा जैसा कि एक पहला example if one third of one fourth of a number is 15 then three tenth of that number आप लोग को पता ही होगा जब भी हम लोग question को solve करते है जो unknown quantity को हम लोग x लेते है जैसे कि यहां पर number हम लोग का पता नहीं है कौन से number है तो let the number भी x अब देखो one third of one fourth one third of one by four of x is equal to 15 अब off का मतलब क्या होता है into होता है तो यहां पर solve के x का भी लोग आया 180 तो required number क्या होगा बोलाए three tenth of that number तो three by ten into 180 equal to 54 next question the sum of two number is 25 and the difference is 13 find their product लेता number भी x and y अब according to question sum of two number 25 तो x plus y equal 25 और x minus y केतना दिया होए 13 बोलाए find their product अब देको x plus y का whole square minus x minus y का whole square equal form लग्या होदा 4xy तो x plus y 25 दिया होए x minus y 13 दिया होए 625 625 minus 169 तो 456 हुआ then xy equal to 456 divided by 4 equal to 114 next question देखो the difference between a two digit number and the number obtained by interchanging the position of its digit is 36 what is the difference between the two digit of that number question में देखो यहां पे position होगा होगा change करते हो then difference निकालो तो 36 मिलेगा तो सपोज हम लोग किया कि let 10 digit भी x and unit digit भी y तो number क्या होगा 10x plus y minus 10y plus x is equal to 36 दिया होए this is all called the x minus y equal to y next question the difference between a two digit number and the number obtained by interchanging the interchanging is 36 what are the digit of the number if the ratio between the digits of the number is 1 is to 2 ratio दिया हो 1 is to 2 ठीक है तो solution के से रहा है since the number is greater than the number obtained on reversing the digit so the 10 digit is greater than the unit digit तो 10 digit जो होगा वो unit digit से ज्यादा होगा तो 10 digit को हम लोग 2x लेके और unit digit को x 10 digit unit से ज्यादा होगा इसलिए 2x और x अब number क्या होगा 10 x plus x minus 10 x plus 2 x is equal to 36 इसको से ज्यादा होगा 4 then one digit is 4 and the other digit is 2 into 4 equal to 8 next question the product of two number is 18 and the sum of the square is 45 the sum of the number is product let the number x and y product 13 and x plus y square 45 x plus y whole square equal to x plus y square plus 2xy solve करो x plus y 9 तो आज का class में हम लोग कि जो भी बुक में exam बोलता है उसको हम लोग यहां पर solve करी में describe करते किस तरह से यहां पर solve किया गया है next class में हम लोग इसी chapter का जो aptitude है quantity aptitude कुछ और question को हम लोग solve करेंगे clear तो उमीद करता हूँ आज का class आप लोग को पसंदा आगा अगर पसंदा तो like, share and subscribe जरूर कीजिए ताकि मेरी हर एक वीडियो के update आपको मिलती रहे यह chapter बहुत ही important है फोच से मिष्ट्यार student के लिए तो मिलते हैं next class में thank you अजब तो